नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's Vlog पर। दोस्तों, पॉट में लगे मेरे ये पिंक कलर के जो कनेर का प्लांट है, इसके अंदर अब अच्छी फ्लावरिंग जो है वो शुरू हो चुकी है। ये जो टिप्स नई निकल के आ रही हैं, इन सब पर जो है इस तरीके से जो है वो कलियां भी बन रही हैं। एक शिफ्ट फ्लावरिंग कर चुका था, अब ये दूसरी शिफ्ट है इसके। और ये जो मेरे हिबिस्कस के प्लांट हैं, देखिए इन सारों पर जो है वो खूब सारे फ्लावर्स जो हैं वो खिलते ही रहते हैं। और अब टिकोमा भी जो है ये भी धीरे धीरे करके फ्लावरिंग पर आ रहा है। अच्छा किया मैंने इसको नीचे से पूरा काट छाट दिया, कटवा छटवा दिया, क्योंकि है क्या कि है जब तक नीचे नीचे ये बढ़ रहा था इसके अंदर फ्लावर्स कम आ रहे थे, लेकिन जैसे ही इसके अंदर काट छाट हुई या फिर जो है बारिश इधर दो चार दिन हो गई तो अब इसके अंदर फ्लावर्स खिलना शुरू हो गए हैं। इधर बोगनविलिया दो कलर के जो हैं इनमें भी फ्लावर्स खिल रहे हैं। रेन लिली में इस टाइम पर फ्लावर्स कम हैं। I hope कि बारिश जब शुरू हुई है तो अब धीरे धीरे करके ये फ्लावरिंग पर आ जाएंगे। और दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को कुछ ऐसे पौधों के नाम बताने वाला हूँ जिन्हें आप अपने garden के अंदर लगाकर कम केयर में ज़्यादा फूल पा सकते हैं। चलिए बिना देरी किए हुए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। सबसे पहला पौधा जिसे आप अपने garden के अंदर लगाकर कम केयर में ज़्यादा फूल पा सकते हैं वो है चांदनी का। चांदनी की कई सारी वैरायटीज़ भी मिलती हैं, जैसे कि इसी टाइप की एक मिनिएचर चांदनी आती है जिसके पत्ते छोटे-छोटे होते हैं, फ्लावर्स भी छोटे आते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावर्स आते हैं। उसके बाद इसी की एक वेरीगेटेड वाली चांदनी का प्लांट आता है जिसके अंदर पत्ते वेरीगेटेड होते हैं, लेकिन फ्लावर्स जो हैं बिल्कुल उसी चांदनी के तरीके से आते हैं। इसके बाद दोस्तों अगला पौधा जो है जिसकी कम केयर में आप जो है जिससे ज़्यादा फूल ले सकते हैं, ये है आपका मधुकामिनी का। मेरे इस समय मधुकामिनी के प्लांट में खूब सारी कलियां जो हैं वो बन गई हैं। पहले इसके पत्ते देखिए किस तरीके से येलो हो गए थे, छत पर रखे होने के कारण जो है ये जल रहे थे, लेकिन अभी जितने नए पत्ते आ रहे हैं सभी हेल्दी हैं, ग्रीन हैं। मैंने इसके ऊपर जो है इसको खाद देने को लेकर एक वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करी थी, अगर आप लोगों ने ना देखी हो तो प्लीज़ जाकर ज़रूर देखिएगा। इसके बाद दोस्तों अगला पौधा अलमंडा का है। अलमंडा भी जो है देखा जाए तो एक तरह से नेगलेक्ट अगर आप कर देंगे इस पौधे को दो तीन बार खाद दे के तो भी ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता है। इसका एक जो मिनिएचर वाला आता है जिसमें येलो कलर के फ्लावर्स आते हैं, वो थोड़ा जो है वो ज़्यादा केयर मांगता है, लेकिन आपका जो ये वाइन सेमी वाइन वाला प्लांट होता है जिसमें yellow colour, peach colour, light orange colour के इस तरीके से फ्लावर्स आते हैं, ये कम केयर में बहुत ही ज़्यादा फूल देने वाला पौधा है। इसके बाद दोस्तों ये आपका जो है ये बोगनविलिया का प्लांट है, जिसे पेपर फ्लावर के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसके पत्ते जो हैं ये कागज़ के जैसे बिल्कुल आते हैं। इसमें मेरे पास इसकी कई सारी, ये देखिए ये वेरीगेटेड वाला जो प्लांट है ये भी इसी का है और ये इसका मदर प्लांट है जिसकी कटिंग से मैंने इसको बनाया है।
और उसके बाद एक ये वाला है, इसके अंदर तो फ्लावर्स नहीं है, क्योंकि बारिश का पानी मिलने पर जो है इनके अंदर ऑलरेडी फ्लावर्स आना कम हो जाते हैं। फिर भी देखिए ये येलो कलर वाले में ये तीन चार बंचेज जो हैं वो खिली हुई हैं। जितना ज़्यादा तेज़ धूप मिलती है उतना ही ज़्यादा इनके अंदर फ्लावर्स आते हैं। अगला प्लांट है आपका जो है कनेर का। कनेर भी अगर आप नेगलेक्ट करके बिल्कुल छोड़ देते हैं, कम केयर करते हैं, कम खाद देते हैं, कम पानी देते हैं, तो उतना ही ज़्यादा ये फ्लावरिंग करता रहता है। बहुत सारी कलर वैरायटीज आपको कनेर की ए, मतलब हाइब्रिड वाले में मिल जाएगा। ये मेरा डार्क पिंक है, लाइट पिंक वाला ग्राउंड पर लगा हुआ है। आपको येलोइश वाइट मिलेगा और प्योर वाइट भी मिल जाएगा। अगला प्लांट जो है ये है टेक्सास सेज का। टेक्सास सेज के ऊपर मैंने एक पूरी वीडियो शेयर करी है। अभी देखिए ये दोबारा से फ्लावरिंग के लिए रेडी हो रहा है, क्योंकि एक शिफ्ट फ्लावरिंग के बाद देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ। ये ये जितना आप देख रहे हैं ये सूखा हुआ भाग, ये सब पे फ्लावर्स आया हुआ था। अब है क्या कि जब ये गिर जाएंगे तो दोबारा से जो है ये फ्लावरिंग करेगा। और है क्या, ये शिफ्ट में ही फ्लावरिंग करता है। एक बार फ्लावरिंग करने के बाद थोड़ा रेस्ट पे जाएगा, उसके बाद फिर से फ्लावरिंग करेगा, फिर से रेस्ट पे जाएगा। और जैसे पूरे सीजन भर में कम से कम, वैसे तो इसके अंदर मैंने ठंडियों में भी फ्लावर्स देखे हैं, मेरे इस प्लांट में ठंडियों में भी फ्लावर्स आते हैं। और काफ़ी खूबसूरत जो है ये पौधा है, फ्लावरिंग जब करता है तो बहुत अच्छा लगता है। अगला पौधा जो है ये देसी गुड़हल का है। देसी गुड़हल के मेरे पास ये वाइट कलर है, ये पिंक कलर है। उसके बाद मेरे पास लाइट ऑरेंज कलर और नॉर्मल रेड कलर जो सबके garden में होता है वो मेरे पास है ही। तो कम केयर में चलने वाले पौधे हैं ये। बाकी इसका हाइब्रिड हिबिस्कस जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा केयर मांगता है और शायद आप उतनी केयर अगर ना कर पाएँ तो उसके अंदर फ्लावर्स भी लेना आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है। तो आप इस हाइब्रिड मतलब देशी गुड़हल को अपने garden के अंदर लगा सकते हैं। और दोस्तों ये मेरा चेरी का पौधा है, इसके अंदर देखिए ये फ्लावर्स आ रहे हैं और यहाँ पर देखिए फ्लावर खिला भी हुआ है। चेरी वही जो केक के ऊपर लगाई जाती है। अभी तो मैंने इसको गमले में ही लगाया है, मैंने इसको वैसे ग्राउंड पर लगाने के लिए लिया है। और ये बादाम का पौधा है, इसको भी मैंने ग्राउंड पर लगाने के लिए लिया है। और, और भी पौधे होंगे, जैसे ये बेल का पौधा है, ये भी मैं ग्राउंड पर डालूँगा। वाइट जामुन है, ये भी मैं ग्राउंड पर डालूँगा। ये सब मैंने ग्राउंड पर लगाने के लिए लिए हैं। इसके बाद दोस्तों अगला पौधा जो कम केयर में आपको ज़्यादा फूल दे सकता है, ये है चंपा का। चंपा में भी आपको कई सारी, वाइट में भी तो बहुत सारी वैरायटीज़ मिल जाएंगी, बाकी लाइट पिंक मिलता है, डार्क रेड मिल जाता है।
और इसमें भी आपको नाग चंपा एक वैरायटी मिलती है। नाग चंपा का भी प्लांट मेरे पास है, तो आप चंपा या नाग चंपा जो भी आपको मिले आप अपने garden के अंदर लाकर जो है ऐड कीजिए। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में जो है फ्लावरिंग देने वाला प्लांट है। इसके बाद दोस्तों अगला प्लांट जो है ये है देसी बिंका का। देसी बिंका जो है ये एक परमानेंट प्लांट है। बशर्ते है क्या कि आप इसके बीज जो है वो लगाते रहिए। बहुत कम केयर में सबसे ज़्यादा फूल देने वाला पौधा है। इसकी जो हाइब्रिड वैरायटी आती है, मतलब जितने भी हाइब्रिड वैरायटी वाले पौधे हैं उनके अंदर आपको केयर ज़्यादा देनी पड़ती है। तो कम केयर में ज़्यादा फूल देने वाला पौधा है। इसका भी दो कलर हैं। वाइट कलर यहाँ मैंने ग्राउंड पर लगाया हुआ है और देखिए कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में इसके अंदर फ्लावर्स आए हुए हैं। ग्राउंड पर लगाने पर ये काफ़ी ज़्यादा फैल भी जाता है। तो आपको अगर हाइब्रिड विंका का प्लांट मिल जा, देशी विंका का प्लांट मिलता है तो आप ये भी जो है कम केयर में ज़्यादा फूल देने वाला पौधा है, आप इसको भी ऐड कर सकते हैं। और दोस्तों ये मेरा नाग चंपा का प्लांट है और इसका जो मदर प्लांट है वो यहाँ पे अंदर रखा हुआ है, जिसके अंदर फ्लावर्स आपको नज़र आ रहे होंगे। अगला प्लांट जो कम केयर में ज़्यादा फूल दे सकता है ये है अपराजिता का। अपराजिता का वाइट कलर है ये, आ, मेरे पास इसका ब्लू कलर भी है और कम केयर में ज़्यादा फूल देता है। और अगर आप इसके बीज इकट्ठा कर लेते हैं तो चाहिए तो पूरा आप खेत इसका एक बना सकते हैं। इतने ज़्यादा क्वांटिटी में ये इसके अंदर फ्लावर्स आते हैं और इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में ये बीज बनाता है। फ़िलहाल ये हैं वो पौधे जिनको आप अभी लगाकर जो है कम केयर देकर ज़्यादा फूल ले सकते हैं। बाकी इसके अलावा बहुत सारे प्लांट हैं फ्लावरिंग, लेकिन उतनी ही ज़्यादा आपको केयर देनी पड़ेगी जितना उनके अंदर फूल आते हैं। मैंने आपको एक्जोरा नहीं दिखाया, टिकोमा नहीं दिखाया, मधुमालती की बुश वैरायटी नहीं दिखाई जो मेरे garden के अंदर है। क्यों? क्योंकि जो है उनके अंदर आपको केयर ज़्यादा देनी पड़ेगी और फ्लावर्स तो आते ही हैं यहाँ पर, केयर उतनी ही ज़्यादा देनी पड़ेगी। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.